आरबीआई ने लगा दिया है पॉज इंटरेस्ट रेट बढ़ाने पे, वहीं पे जो फेड है उसकी कमेंट्री सुन करके भी ये लग रहा है कि आने वाले टाइम पे या तो पॉज लगेगा इंटरेस्ट रेट पे या फिर होने लगेगी कटिंग शुरू, क्योंकि इन्फ्लेशन कहीं ना कहीं इनके कंट्रोल में आना शुरू हो चुका है। अगर इंटरेस्ट रेट पे कमी होना शुरू हो जाएगी तो जो लिक्विडिटी है मार्केट की वो काफी ज्यादा बढ़ जाएगी और शेयर बाजार को लगेगा ये एक गुड न्यूज है और नेक्स्ट बुल रन आपको बहुत ही जल्दी आता हुआ दिख सकता है शेयर बाजार के अंदर। 18 महीने से जब से मार्केट ने कोई भी खास रिटर्न नहीं दिए हैं, काफी सारे ऐसे stocks हैं जो कि हाई पीई पे जाने के बाद अच्छे खासे लेवल पे आ चुके हैं और इस समय पे तैयार हो रहे हैं सिर्फ और सिर्फ एक अच्छे गुड न्यूज की, एक सिर्फ और सिर्फ एक अच्छे कट की, और यहां से देगी आपको नेक्स्ट रैली। तो वो कौन से स्टॉक होने वाले हैं 15 जो हम डिस्कस करेंगे, जो कि आपके वॉच लिस्ट में जरूर हो सकते हैं। अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, सिर्फ और सिर्फ 2 से 3 साल इन्वेस्ट करके एटलीस्ट 22 से 25% के सीएजीआर से रिटर्न बनाना चाहते हो, तो ये 15 स्टॉक आपके वॉच लिस्ट में होने चाहिए, आपके रडार में होने चाहिए, क्योंकि अच्छे वैल्यूएशन के आसपास ये आते जा रहे हैं। तो बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं अपनी वीडियो। सबसे पहला स्टॉक हमारा होने वाला है, उसका नाम है Polycab India. Wire and cable में आपको मार्केट लीडर देखने को मिलने वाली है। काफी बड़े मार्केट कैप के साथ ये कंपनी आ रही है। यहाँ पे जो ग्रोथ ट्रेजेक्टरी काफी अच्छी है। अगर आप पीई की बात करोगे तो 40.9 के पीई पे कंपनी ट्रेड कर रही है। वहीं पे आरओसीई जो है 22.5 का देखने को मिल रहा है, आरओई 17.3 देखने को मिल रहा है। मतलब अभी तक काफी अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे आपको आते हुए दिख रही है। मुझे लगता है यहाँ पे ये पीई एक्सपेंशन जोन के अंदर आ चुकी है, मतलब इसका पीई बढ़ रहा है, यहाँ पे वैल्यूएशन काफी अच्छी इसको मिलने वाली है आने वाले टाइम पे। तो पहली बार मैंने अपने ट्रेडिशनल investing स्टाइल, मतलब मेरे को जब तक डिस्काउंट पे नहीं मिलता स्टॉक मैं नहीं खरीदता, वो चीज मैंने छोड़ करके पहली बार इसके अंदर थोड़ी investing स्टाइल चेंज करने की कोशिश करी है। अब मैंने सोचा है कि मैं अप साइड एवरेज करने की कोशिश करूंगा। मैंने जो इसके अंदर पहली इंस्टॉलमेंट डाली थी वो डाली थी सत्ताईस सौ पिचासी रुपए के आसपास, जब ये रिसेंटली गिरा था, और उसके बाद मैंने देखा कि उसके बाद से ये अप मूवमेंट दोबारा से ट्रेंड हो चुका है और मैंने रिसेंटली सेकंड इंस्टॉलमेंट भी डाल दी है। मैं इसके अंदर 5 इंस्टॉलमेंट डालने वाला हूं। अब ये देखना पड़ेगा कि कितने अप होने पे मैं सेकंड इंस्टॉलमेंट डालूंगा। मेरे ख्याल से 15 से 20% का अगर मुझे रिटर्न मिल जाता है यहाँ पे, तो मैं अपनी दूसरी या तीसरी इंस्टॉलमेंट भी डाल दूंगा। इसको हम कहते हैं पोजीशन बिल्ड करना, जो कि मैं आपको आने वाली वीडियोस में जरूर समझाने वाला हूं कि पोजीशन बिल्ड कैसे करते हैं किसी भी स्टॉक के अंदर। दूसरा हमारा स्टॉक होने वाला है, ये स्मॉल कैप की कंपनी है, फार्मास्यूटिकल कंपनी आपको देखने को मिलेगी। मैंने काफी बार इस कंपनी के बारे में बात की है कि काफी हद तक बॉटम आउट ये कंपनी हो चुकी है। इस कंपनी का नाम है कैपलाइन पॉइंट लैब्स। अगर आप देखोगे तो जो उसका पीई है वो है 14.5, आरओसीई जो है 28.7% का है और आरओई जो है 22.4% का है। तो एक पूरी मल्टी बैगर वाला जो जोन होता है वहां पे ये आपको आते हुए दिख रही है। ऑब्वियसली यहाँ पे ईपीएस ग्रोथ हो सकती है, ऑब्वियसली इसकी जो पूरी डिटेल एनालिसिस है उस पर हमें रिसर्च करनी जरूरी हो जाती है। पर जितना मैंने करा है मेरे हिसाब से एक डिसेंट कंपनी दिख रही है, एक अच्छे वैल्यूएशन पॉइंट पे दिख रही है। और अगर इसके ऊपर नजर आती है F I I D की अच्छे तरीके से, क्योंकि एफआईडीआई इसके अंदर ऑलरेडी है, तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट लेवल ऑफ ग्रोथ देखने को मिलेगी और यहाँ पे पीई एक्सपेंशन आपको देखने को मिलेगा और एग्जैक्टली जिसकी आप बात करते हो मल्टी बैगर रिटर्न, वो आपको यहाँ पे आते हुए दिख सकते हैं। और अगर मेरे से पूछोगे मैंने कब खरीदा है, मैंने रिसेंटली खरीदा है। अगर आप देखोगे हमने पहले यहाँ पे चार्ट में एनालिसिस करी हुई है, वो आपको दिख रहा है पुराना। ये क्या किया था हमने, हमने बताया था यहाँ पे भाई एक सपोर्ट जोन बनता है हमारा काफी पुराना वाला 2020 का, तो 2020 के आसपास इसने आकर के सपोर्ट लिया, उसके बाद वापस से अपसाइड मूव के अंदर मूव हो गई है ये कंपनी। आपको दिखा होगा रिसेंटली डिविस लैब ने भी काफी अच्छे रिटर्न दिए हैं, काफी अच्छे लेवल पे ग्रो होना शुरू हो चुका है, रिवर्सल आना शुरू हो चुका है, क्योंकि इन सारी कंपनियों की जो मेजर डिपेंडेंसी थी वो चाइना के ऊपर थी और चाइना में भी रिकवरी आना शुरू हो चुकी है। इसी वजह से यहाँ पर भी आपको अच्छी रिकवरी दिख रही है और ये एक स्टॉक हो सकता है जो आपके रडार में जरूर होना चाहिए। अगर आपका रिस्क थोड़ा, अगर आप थोड़ा कम रिस्क लेना चाहते हो तो डिविस लैब जरूर देख सकते हो या फिर कैपलाइन देख सकते हो। अगर आपको अच्छी बैटिंग करनी है और अच्छे बॉल पे छक्का मारना है तो कैपलाइन मुझे लगता है काफी इंटरेस्टिंग कंपनी होने वाली है आपके लिए। नेक्स्ट कंपनी हमारी एक और स्मॉल कैप होने वाली है, क्योंकि स्मॉल कैप कंपनी काफी ज्यादा पिटी हुई है और इस कंपनी का नाम है एचएफसीएल। अगर आप एचएफसीएल के पीई रेशियो की बात करोगे 29.4 के पीई पे कंपनी ट्रेड कर रही है, काफी हद तक एक ही जगह पे कंसोलिडेट कर रही है अच्छे खासे रनअप देने के बाद। वहीं पे आरओसीई 19.2 और आरओई 13.5 है, जो कि थोड़ा सा कम हो चुका है, लेकिन अगर आप एक ग्रोथ कंपनी की बात करोगे तो उस हिसाब से इसमें काफी अच्छी चीजें हो रही हैं। इनकी जो फैक्ट्रियां हैं वो हो रही हैं, एक्सपेंशन में ये काफी ज्यादा लगी हुई है। अगर आप इनके एसेट्स देखोगे तो वो भी काफी अच्छे लेवल पे ग्रो हो पा रहे हैं। अगर आप देखोगे इसमें रिलायंस ने भी स्टेक लिया हुआ है, क्योंकि ये सपोर्ट कर रहा है रिलायंस को 5G के अंदर। सो अगर आप एचएफसीएल के चार्ट को देखोगे, हमने यहाँ पर भी एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी थी जिसमें हम कहते हैं कंसोलिडेट हो रहा है और इसी लाइन को ये कहीं ना कहीं रिस्पेक्ट भी कर रही है और इसके पीछे कुछ बहुत ही बड़ा आर एन डी नहीं हुआ है। यहाँ पे हमने सिर्फ और सिर्फ सपोर्ट पॉइंट को इंडिकेट करा हुआ है। अगर आप देखोगे यहाँ पे जो इसका मेजर सपोर्ट पॉइंट बन रहा था वो बन रहा था फिफ्टी सिक्स रुपीज के आसपास, जो कि यहाँ पे इसने टच भी करा। उसके बाद वापस से यहाँ पे रिकवरी आई, इस समय पे कंसोलिडेट कर रहा है। अगर ये फिफ्टी सिक्स रुपीज को तोड़ करके नीचे जाएगा तो डायरेक्टली आपको ये नीचे आता हुआ दिखेगा और कम से कम आपको थर्टी सेवन रुपीज के आसपास आता हुआ दिख सकता है, जिसके चांसेस मुझे थोड़े कम दिख रहे हैं। मुझे लगता है यहाँ से वापस से रिकवरी आएगी और वापस से ही कम से कम एटलीस्ट एट्टी रुपीज के आसपास एक बार टच करने की कोशिश करेगा, हो सकता है दो या तीन महीने के अंदर। जितनी जल्दी इंटरेस्ट रेट कट होने की न्यूज हमारे पास आ जाएगी उतनी जल्दी यहाँ पे आपको रिकवरी दिखेगी, क्योंकि नेक्स्ट बुल रन के अंदर ये सारी कंपनी आपको भागते हुए दिखने वाली है। अगर अभी तक वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, ताकि हमारी भी ग्रोथ हो सके आपके साथ साथ। अगली कंपनी हमारी होने वाली है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। काफी तगड़ा बैंक आपको देखने को मिल रहा है, काफी अच्छे रिटर्न बना करके दे सकता है, ग्रोथ काफी ज्यादा अच्छी है, एक्सपेंशन में काफी तेजी से लगे हुए हैं, अच्छे खासे वैल्यूएशन के ऊपर भी अवेलेबल है आपके पास। अगर आप देखोगे जो पीई है वो 19.5 के आसपास का, आरओसीई 4.61 और आरओई 0.70 के आसपास एक्सपेंशन चल रहा है, इसलिए आपको एक ईपीएस जो ग्रोथ है वो इस समय पे देखने को नहीं मिल रही है, लेकिन यहाँ पे जो रिटर्न है वो काफी अच्छे आ सकते हैं। मुझे लगता नहीं है यहाँ पे बहुत ही ज्यादा वोलेटिलिटी आपको नेक्स्ट लेवल में देखने को मिलेगी, यहाँ पे खोने के लिए कुछ खास आपको देखने को नहीं मिलने वाला। अगर आपको एक डिसेंट लेवल का स्टॉक चाहिए जिसके अंदर काफी अच्छी ग्रोथ हो सके तो आईडीएफसी फर्स्ट बैंक आपके पास हो सकता है। यहाँ पे आप देखोगे रिकवरी, अगर आप मेरे चैनल को पीछे जाकर के देखोगे ना, एक या दो महीने पुरानी मैंने आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के बारे में काफी ज्यादा बात करी, जो हमने टारगेट प्राइस सेट किया था उसके आसपास ही कंपनी आती जा रही है, उसके बाद भी यहाँ पे रुकने का नाम नहीं ले रही है। क्या मैंने इस स्टॉक को बेच दिया अभी तक? बिल्कुल नहीं बेचा, इवन मैंने ऐड करना शुरू कर दिया क्योंकि यहाँ पे बुलिशनेस आपको देखने को मिल रही है। वहीं पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कोई सेलिंग प्राइस तो इस समय मैं डिसाइड नहीं कर पा रहा कि मैं कब सेल करूंगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा कुछ है नहीं खोने के लिए, क्योंकि आप देखोगे इस समय 59 के आसपास और एक अच्छा सपोर्ट आपको बनता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे रिकवरी की बात करोगे तो मुझे लगता है यहाँ पे ये आपको एक से दो महीने, चार महीने, पांच महीने, साल भर के अंदर मान लेते हैं सिक्सटी सेवन रुपीज के आसपास आते हुए दिखती है। इन सारे स्टॉक के ऊपर एटलीस्ट दो साल का विजन आपको रखना है, दो साल के अंदर आपको नेक्स्ट लेवल ऑफ ग्रोथ देखने को मिलेगी इन सारे के सारे stocks के अंदर। यहाँ पे मैंने पोजीशन होल्ड करी हुई है, ये डिस्क्लेमर है, इन सारे stocks के अंदर मेरी खुद की पोजीशन है, तो आपको एनालिसिस जरूर करना है अपना, उसके बाद ही आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। अगली कंपनी होने वाली है हमारी एस्ट्रल। आपको पता है रिसेंटली इंफ्रा जो stocks थे वो काफी ज्यादा अच्छे नहीं चले थे, तो एस्ट्रल इसी वजह से कुछ खास नहीं चल पा रहा था। इवन रिटर्न काफी अच्छे दिए थे, पी एक्सपेंशन इसमें रिसेंटली काफी हुआ था 2020 के बाद, और ये काफी अच्छी वैल्यूएशन पे पहुंच गई थी। अगर आप आज भी देखोगे जो स्टॉक का पी है 96.9 का पी है, जो कि मुझे लगता है थोड़ा ज्यादा वैल्यूएशन पॉइंट ऑफ व्यू से आ जाता है, लेकिन वहां पे करेक्शन अगर आप देखोगे तो काफी अच्छा हो चुका है ऑलरेडी। एक से डेढ़ साल इसने ऑलरेडी ले लिया है, तो 18% के आसपास का टाइम पीरियड करेक्शन आप इसमें कंसीडर कर सकते हो, और ऑल टाइम हाई से एटलीस्ट 35% का करेक्शन आपको इस समय पे देखने को मिल रहा है। अगर आप इसके रिटर्न्स की बात करोगे तो आरओसी ही 29.6 का और आरओई 22.6% का देखने को आपको मिल रहा है एस्ट्रल के अंदर। अगर आप चार्ट एनालिसिस की बात करोगे तो मेरा सजेशन रहेगा एक अच्छे बाइंग जोन के आसपास ये कंपनी आती जा रही है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तेरह सौ बीस रुपए के आसपास एक अच्छी बाइंग जोन इसके अंदर बन जाती है, और उसके बाद भी अगर ये नीचे जाती है तो ज्यादा से ज्यादा मुझे लगता है ये बारह सौ अठारह रुपए के आसपास जाती दिखेगी, क्योंकि वहीं पे एक नीचे सपोर्ट आपको बनता हुआ दिखता है। अगर इससे नीचे जाती है तो फिर देखने वाली बात होगी कि इसके अंदर क्या करना है, और कोई बहुत ही ज्यादा नेगेटिव न्यूज आएगी सिर्फ और सिर्फ तब जाएगी, क्योंकि अगर आप देखते हो आठ मार्च दो हज़ार इक्कीस से सपोर्ट करना शुरू करा है और ऑलरेडी एक डेढ़ साल के आसपास हो चुका है ये सपोर्ट करते हुए, इवन दो साल हो चुके हैं क्योंकि मार्च हमारा ऑलरेडी जा चुका है दो हज़ार तेईस का। तो एक अच्छा सपोर्ट है, एक अच्छा जोन आपको देखने को मिल रहा है, ये भी स्टॉक आपके वॉच लिस्ट में जरूर हो सकता है। अगर किसी को आईडीएफसी फर्स्ट बैंक नहीं पसंद कि वो बोलेगा ये बहुत ज्यादा छोटा बैंक है, यहाँ पर रिस्क आपका प्रोफाइल ज्यादा हो जाता है, तो उसके लिए हो सकता है AU small finance bank. P expansion wise अगर आप देखोगे तो ऑलरेडी इसका पीई थोड़ा हाई आपको देखने को मिल रहा है, इसी वजह से यहाँ पे एक सेफ्टी भी आपको देखने को मिल रही है। अगर आप हिमाचल जाओगे, पहाड़ों पे जाओगे तो वहां पे आपको इसके काफी सारे ब्रांचेस देखने को मिलेंगे एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के। पी इसका 30.1 का दिख रहा है, आरओसी 8.54 और 19.0 का आरओई देखने को मिल रहा है। तो काफी लोग बोलेंगे यार पी काफी ज्यादा है, लेकिन अगर आप डबल करोगे इसके रिटर्न से तो यहाँ पे आपको पी एक डिसेंट वैल्यूएशन के आसपास देखने को मिल रहा है। मुझे लगता है ये 60 के आसपास के पी पे भी ये जा सकता है कुछ ही टाइम के अंदर। अगर नेक्स्ट रैली आएगी तो बैंकिंग उसको ज्यादा तक राइड करने वाली है, तो बैंकिंग के ऊपर आपको थोड़ा ज्यादा बुलिश होना पड़ेगा। वोलेटिलिटी ऑब्वियसली उसके साथ आपको देखने को मिलने वाली है। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के अंदर रिसेंटली एक बुल रन भी आया था, क्योंकि जो इनके सीईओ थे उनका एक्सटेंशन कर दिया था, उनका अभी रिजाइन देने का टाइम आया था कि एक साल के लिए वो है, अब उन्होंने बोला है कि एक साल और मैं इसके अंदर काम करने वाला हूं।
डायरेक्टली पंद्रह परसेंट का आपको देखने को मिला था। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जो एक जोन है फाइव फाइव सेवन रुपीज का, ये एक अच्छा और एक मेजर सपोर्ट बनता है। यहाँ पे कंपनी बार बार आगे खुद को टेस्ट कर रही है और जो एक रेजिस्टेंट बनता है जो कि इसने रिसेंटली टच भी किया है छह सौ नब्बे रुपए के आसपास, इसके बाद ही कंपनी वापस से सेलिंग देखने को मिलती है इस कंपनी के अंदर आपको। तो अगर आप इस जोन के अंदर भी खाली ट्रेड करते तो आपको कुछ भी नहीं तो तीन से चार बार यहाँ पे पैसा बनता हुआ आसानी से दिख सकता था। अगर आप सिर्फ ब्लाइंड ही खेलने वाले हो तो इसके आसपास आपको जरूर देखना चाहिए, इस कंसोलिडेशन वाले जोन के ऊपर आपकी नजर जरूर होनी चाहिए और ये स्टॉक भी काफी अच्छा अट्रैक्टिव पांच सौ नब्बे रुपए के आसपास बनता जाता है। अगला हमारा स्टॉक आने वाला है बजाज फाइनेंस। लोग बोलेंगे बजाज फाइनेंस को आप बार बार क्यों पिक करके आते हो, क्योंकि आप देखोगे जो रिजल्ट्स आ रहे हैं वो आ रहे हैं बहुत ज्यादा तगड़े बजाज फाइनेंस के, और यहाँ पे रिकवरी भी काफी तगड़ी हो सकती है। तीस से पैंतीस परसेंट ऑलरेडी डिस्काउंटेड प्राइस पे चल रहा है, अठारह महीने का करेक्शन इसके अंदर ऑलरेडी हो चुका है। और बजाज फाइनेंस जैसी कंपनी जो लगातार तीस परसेंट से ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रो कर रही है, काफी अच्छे रिजल्ट्स माने जा सकते हैं इतनी बड़ी कंपनी के होने के बावजूद। एक्सपेंशन की बात करोगे तो मुझे नहीं लगता इससे ज्यादा कुछ खास एक्सपेंशन होने वाला है इसके अंदर, लेकिन जो ग्रोथ है बीस से पच्चीस परसेंट की आपको देखने को मिलेगी। ईपीएस ग्रोथ ऑलरेडी हो चुकी है, एक डिसेंट लेवल के ईपीएस ग्रोथ के साथ आपको ये देखने को मिलने वाली है। बीस से बाईस परसेंट के रिटर्न हमारे लिए ठीक होते हैं, अगर साढ़े तीन साल में डबल आपके रिटर्न हो जाते हैं तो आपकी नजरों में जरूर हो सकता है बजाज फाइनेंस। अगर आप पी की बात करोगे थर्टी टू पॉइंट सिक्स का है, आर ओ सी इलेवन पॉइंट सेवन का और आर ओ ई ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव का है, जो कि काफी अट्रैक्टिव इस समय पर देखने को मिल रहा है। अगर मेरी पर्सनल बात करोगे तो फाइनेंस के अंदर मैं काफी ज्यादा बुलिश हूँ इस समय पर। बजाज फाइनेंस के अंदर मैंने काफी ज्यादा इन्वेस्ट करा हुआ है और स्लोली स्टेडली मैं एग्रीगेट करने की कोशिश कर रहा हूँ। एक अच्छा खासा सपोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है जो कि है पांच हजार पांच सौ, पांच हजार पांच सौ साठ रुपए के आसपास, तो अच्छा सपोर्ट होता है। वापस आ जाए तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आपका लॉन्ग टर्म का व्यू है दो से तीन साल का तो भी दस बीस रुपए ऊपर नीचे से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, आपकी पोजीशन हो सकती है इस एक स्टॉक के अंदर। अगर आप लॉन्ग टर्म में देखोगे तो छह हजार, साढ़े छह हजार, सात हजार रुपए के आसपास ये स्टॉक आपको जाता हुआ मिल सकता है। एक से दो साल के अंदर थर्टी फाइव से फोर्टी परसेंट का ग्रोथ और अपसाइड आपको सूखा सूखा देखने को मिल रहा है अगर ये ऑल टाइम हाई को भी टच कर ले तो। अगला स्टॉक हमारा होने वाला है टायर मैन्युफैक्चरिंग बालकृष्ण इंडस्ट्री का। किसी को मिड कैप की कंपनी चाहिए जहां पे एक डिसेंट लेवल ग्रोथ और अच्छी ग्रोथ होने के चांसेस ज्यादा हैं, उसका नाम है बालकृष्ण इंडस्ट्री। अगर आप पी की बात करोगे थर्टी फोर पॉइंट फोर, मतलब एक अच्छे वैल्यूएशन के आसपास आ चुकी है जहां पे ये ओवर वैल्यूड हो गई थी काफी ज्यादा। अगर आप आरओसीई और आरओई की बात करोगे ट्वेंटी थ्री पॉइंट एट का और आरओई ट्वेंटी वन पॉइंट नाइन के परसेंट के आसपास का देखने को मिल रहा है, जो कि काफी अट्रैक्टिव इस समय पे देखने को मिल रहा है। तो अगर आप इसके अंदर पोजीशन बिल्ड करते हो तो काफी अच्छे रिटर्न हो सकते हैं, क्योंकि मिड कैप और स्मॉल कैप काफी ज्यादा पिटा भी हुआ है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक अच्छी रिकवरी आने की कोशिश हो रही है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक स्विंग यहाँ पे आई थी, उसके बाद एक और स्विंग यहाँ पे आई है, और अगर ये इसको भी टच करती है और एक डब्ल्यू का पैटर्न बनाती है तो ये हमारे लिए एक मेजर रेजिस्टेंट होने वाला है जो कि है बाईस सौ अठहत्तर रुपए के आसपास। अगर ये तोड़ेगी तो एक नेक्स्ट लाइन का अपरन मूव, एक नेक्स्ट आपको अपरन मूव देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे जो वॉल्यूम है वो काफी हद तक कम हो गई, तो वॉल्यूम आना थोड़ी सी जरूरी हो जाती है। ये स्टॉक आपकी नजरों में हो सकता है अगर आपका लॉन्ग टर्म का विजन है, क्योंकि अच्छे रिटर्न और अच्छे रिजल्ट्स के साथ ही हमें प्रेजेंट कर पा रहा है। जो रॉ मटेरियल की कॉस्ट थी, इंटरेस्ट रेट की दिक्कत थी, वो कहीं ना कहीं कटौती के साथ ही आपको इन सब के ओपीएम भी बढ़ते हुए दिखने वाले हैं। अब हम जल्दी जल्दी बात करेंगे क्योंकि वीडियो ये बहुत ज्यादा लंबी और काफी सारे स्टॉक हमारे अभी भी पेंडिंग है। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा दीपक नाइट्राइट। अगर आप दीपक नाइट्राइट के पीई वैल्यूएशन की बात करोगे तो पी 28.7 का है, लेकिन वहीं पे जो आरओसीई है 44.5 का है और आरओई 37.4 का है। ये एक बेस्ट केस सिनेरियो हो सकता है कि आपको अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं कि जो पीई है वो काफी हद तक अंदर आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे जो ग्रोथ है काफी अच्छे लेवल पे आ चुकी है, लेकिन अगर आप सिर्फ कंसोलिडेशन की बात करोगे तो काफी अच्छे लेवल पे ये स्टॉक ऑलरेडी टूट चुका है। तीन साल के अंदर अगर आप रिटर्न की बात करोगे तो अब कुछ खास रिटर्न नहीं मिले, क्योंकि 2020 में जो उसने रैली दी थी लास्ट 18 महीने में इसने कंसोलिडेट करके वो सारी रैली को डाइजेस्ट कर लिया है। यहाँ पे जो इसके रिटर्न्स हैं, इवन आप प्रॉफिट एंड लॉस की बात करोगे तो यहाँ पे जो इसके रिटर्न आ रहे हैं, मतलब जो ईयरली लेवल के प्रॉफिट एंड लॉस है उसमें थोड़ी सी कमी देखने को मिली है, इस वजह से ये नीचे आ रही है। लेकिन वैल्यूएशन काफी अच्छी है, ग्रोथ काफी अच्छी हो सकती है और जो स्पेशलिटी स्पेशलिटी केमिकल के ऊपर प्रॉब्लम चल रही थी मुझे लगता है वो भी स्लोली स्टेडीली दूर हो सकती है। अगली कंपनी हमारे होने वाली है डिवीज लैब, जिसको कैपलाइन पॉइंट नहीं पसंद, जो चाहता है थोड़ा सेफ खेलना, वहां पे डिवीज लैब आपकी नजरों में अब होनी ज्यादा जरूरी है। करीब करीब 50% का करेक्शन था लास्ट ईयर दिसंबर के अंदर, यहाँ पे वापस से आपकी हो चुकी है रिकवरी, तो रिवर्सल काफी स्ट्रांग है, काफी अच्छे वॉल्यूम के साथ आ चुका है। अगर आप पीई की बात करोगे जो कि काफी ज्यादा हो गया था, 75-80 के पीई तक ये पहुंच चुका था, तो वापस से ये आ चुका है 35.9 के पीई पे, आरओसीई 35.1 का है और आरओई 28.2 का है। तो यहाँ पे जो रिटर्न्स हैं वो काफी हद तक डाइजेस्ट हो चुके हैं, एक डिसेंट वैल्यूएशन के आसपास आ चुका है। ऑब्वियसली अंडर वैल्यूड तो नहीं कह सकते इसे, लेकिन डिसेंट वैल्यूएशन आपको देखने को मिल रही है। अगर आप चार्ट की बात करोगे तो चार्ट पर भी यहाँ पे आपको एक स्ट्रॉन्ग रिवर्सल देखने को मिला था काफी अच्छे वॉल्यूम के साथ। तो यहाँ पे ये जो अप मूव आया है ये काफी अच्छा लेवल पे आ चुका है। अगर आप देखोगे जो डाउन में सेलिंग आई थी वो भी काफी स्ट्रॉन्ग थी, अप में भी स्ट्रॉन्ग है, तो मुझे लगता है कुछ टाइम में एक और अप मूव जरूर हो सकता है, तो ये आपके वॉच लिस्ट में जरूर हो सकता है। अगर आप बात करोगे रिटर्न्स की, प्रॉफिट एंड लॉस की, प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर थोड़ी प्रॉब्लम्स रही हैं क्योंकि आपको पता है एपीआई मैन्युफैक्चरिंग में दिक्कत थी, इंटरेस्ट रेट की दिक्कत थी, ये जो रॉ मटेरियल था वो चाइना से आता था, लॉजिस्टिक्स की दिक्कत थी, तो ये सारी चीजें कहीं ना कहीं फिगर आउट हो चुकी है। सिर्फ और सिर्फ एक अच्छी न्यूज और थोड़ी मार्केट में लिक्विडिटी आपको ये ग्रोथ होते हुए दिखेगी और भागते हुए कंपनी दिख सकती है। अगला स्टॉक हमारा होने वाला है इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक। आपने काफी बार देखा होगा इस चैनल के ऊपर, उसके बाद यहाँ पे जो रिकवरी दी है ना उसने इन सारी बात की एक जड़ दिखा दी है कि अच्छे stocks को आप देखोगे, स्मॉल कैप stocks को अगर आप देखते हो, अच्छे लेवल पे बाय करते हो तो जो रिटर्न्स हैं वो शानदार दिखते हैं। दस दस परसेंट का अप मूव इस स्टॉक ने दिखाया है आपको। अगर आप पीई की बात करोगे तो अभी भी बहुत ज्यादा ओवर वैल्यूड नहीं है, 15.2 के पीई पे है, आरओसीई आरओई 7.23 और 7.35 के आसपास देखने को मिल रहा है। यहाँ पे जो करेक्शन हुआ था इनिशियल लेवल पे वो बहुत ही गदर लेवल पे हो गया था, आप देख सकते हो यहाँ से नीचे गया, उसके बाद वापस ऊपर चला गया है। तो किसी को अगर बर्बाद होना होता तो यार वो बेच के जा चुका होता, लेकिन अभी तक काफी अच्छा है। पुरानी वीडियोस में देख सकते हो, ये नहीं है कि भाई अप हो गया तो मैं यहाँ पे पोस्टमार्टम कर रहा हूँ आपके लिए। अगर आप यहाँ पे रिटर्न्स की भी बात करोगे, अप साइड मूव की बात करोगे तो इनके जो नेट प्रॉफिट है वो रिसेंटली डबल हो रहे हैं। मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया है कि हो सकता है ईपीएस ग्रोथ अभी ना मिले लेकिन आगे जाकर के मिल सकती है, क्योंकि नेट प्रॉफिट ग्रो हो रहे हैं, सेल्स ग्रो हो रहे हैं, ओपीएम भी इनके काफी अच्छे लेवल पे आ चुके हैं, प्रॉफिट्स भी काफी अच्छे लेवल पे आ चुके हैं। तो ये सारी चीजें आपको देखनी पड़ेगी, डेट और एसेट बैलेंस शीट एनालिसिस करनी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो। नेक्स्ट स्टॉक होने वाला है हमारा H D F C.
बैंक। आप बोलोगे इतना बड़ा बैंक क्या ही ग्रोथ आएगी भाई, सत्रह से अठारह परसेंट की ग्रोथ सूखी सूखी आपको आते हुए दिखेगी। लास्ट पांच साल के अंदर इसने कोई भी रिटर्न नहीं दिए, बारह परसेंट के आसपास के रिटर्न दिए हैं। लास्ट तीन साल से तो सूखा पड़ा हुआ है इसके अंदर। अगर आप देखोगे जो पीई है ट्वेंटी के ट्वेंटी पॉइंट फोर के पीई पे आ चुका है, काफी अंडर वैल्यूड आ चुका है। इस तरह पे कुछ होने के लिए बचा नहीं है एचडीएफसी के पास। अगर आप देखोगे आरओसीई सिक्स पॉइंट एट फाइव, मतलब बेकार है, कुछ भी रिटर्न नहीं है यहाँ पे, कुछ भी खास रिटर्न नहीं है। लेकिन वहीं पे आरओई देखोगे तो एटीन पॉइंट सिक्स का है। तो आप देखो हाई इन्फ्लेशन वाले सिचुएशन के अंदर भी ये सस्ते पैसा उठा पा रही है और लोन महंगा दे पा रही है। काफी इंटरेस्टिंग चीज है जो कि एचडीएफसी कर पा रहा है। अगर आप देखते हो नीचे स्क्रॉल करके और यहाँ पे अगर रिटर्न्स की भी बात करोगे प्रॉफिट की, तो लगातार यहाँ पे प्रॉफिट्स इनके ग्रो होते जा रहे हैं। ईपीएस यहाँ पे धीरे धीरे करके ग्रोथ होती जा रही है। एनपीए भी काफी अच्छे लेवल पे मैनेज कर पा रहे हैं। तो आपके नजरों में होनी चाहिए शॉर्ट टर्म के लिए सत्रह से अठारह परसेंट, बीस परसेंट के आसपास का रिटर्न आपको नेक्स्ट दो साल के अंदर मिल सकता है, मुझे एटलीस्ट ऐसा लगता है। अगला स्टॉक होने वाला है हमारा टाटा एलेक्सी, दस हजार रुपए से करेक्ट होना शुरू हुआ था और वापस से इसने काफी हद तक कंसोलिडेट कर लिया है। अब रिजल्ट अच्छे आने शुरू हो गए हैं और एक्सपेक्टेशंस हैं कि यहाँ से रिजल्ट अच्छे आ सकते हैं। IT sector के अंदर ऑब्वियसली ग्रहण है तो थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको, उसके बाद ही इसके अंदर इन्वेस्ट करना है। मिड कैप की कंपनी है, लीडिंग कंपनी है अपने सेक्टर के अंदर। अगर आप पीई की बात करोगे 57.4 का, जो कि एक्सपेंसिव है, लेकिन अगर आप आरओई की बात करोगे forty seven, forty seven point seven का और आरओई जो है 37.2 का है, तो मुझे लगता है एक डिसेंट वैल्यूएशन है इस लेवल की ग्रोथ के लिए। कंसिस्टेंसी के साथ अगर ये ग्रो करती जाती है तो मुझे नहीं लगता दस हजार छूना, जो इसका प्रीवियस वैल्यूएशन थी वो छूना कोई बड़ी बात हो सकती है। लेकिन हाई वैल्यूएशन वाले के साथ दिक्कत ये आती है, अगर क्वार्टर के रिजल्ट अच्छे नहीं आते तो पिटाई भी बहुत ज्यादा होती है। दस हजार से साढ़े पांच हजार तक इसको एक महीने के अंदर खींच दिया था मार्केट के अंदर, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो लास्ट तीन साल के रिटर्न्स के अंदर। वहीं पे अगर आप रिटर्न्स की बात करोगे प्रॉफिट एंड लॉस की, तो प्रॉफिट एंड लॉस आपको स्लोली स्टेडली बढ़ता जा रहा है कंसिस्टेंसी के साथ ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। वहीं पे जो ईपीएस है उसके अंदर भी आपको अच्छी खासी लेवल पे ग्रोथ देखने को मिल रही है, तो ईपीएस ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिलेगी। मिड कैप से लार्ज कैप बनने के लिए अभी इसको काफी ज्यादा मेहनत करनी बाकी है। अगली कंपनी होने वाली है हमारी टाइटन। मैंने रिसेंटली इसके अंदर परचेजिंग शुरू करी है। मैंने सोचा था ये भी काफी ज्यादा गिरेगी, बट यार गिरती नहीं है ना, इतनी तगड़ी कंपनियां होती है वो गिरती नहीं है इतनी ज्यादा। अगर आप देखोगे जो पीई है 77.1 है, हाँ एक्सपेंसिव पे खरीदा है ठीक है, बट पोजीशन बिल्डिंग है ना भाई, पोजीशन बिल्डिंग में आप क्या करोगे, आप नहीं कर सकते। एक्सपेंसिव कंपनी आपको मिल रही है ठीक है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे देखेंगे। वहीं पे अगर आप R O C twenty one point four का और R O E twenty six point four का, मतलब छब्बीस परसेंट के ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ये आपको रिटर्न्स बना करके दे सकती है, ऐसा मुझे लगता है, बट हो सकता है ना भी दे पाए, क्योंकि यहाँ पे जो ग्रोथ है वो अलग-अलग लेवल पे आने वाली है। क्यों, अगर आप तनिष्क के बिजनेस को देखोगे तो नॉर्मली जो वुमेन होती हैं, जो ओल्ड वुमेन होती है तीस पैंतीस चालीस साल की, तो वो काफी ज्यादा इससे परचेज करती है। लेकिन जो इनका रियल बिजनेस अब शुरू होने वाला है वो होने वाला है ऑनलाइन बिजनेस से। जो भी नई लड़कियां आ रही हैं वो क्या करेंगी, वो या जाके गोल्ड ज्वेलरी और डायमंड इतना ज्यादा नहीं खरीदने वाली, वो लोकल ज्वेलरी खरीदेंगी, सेकंड टाइप का जो डायमंड्स आते हैं उसको खरीदेंगी, तो ऑनलाइन वहां पे आते हुए दिखेगी। सेकंड, जो मेनली ज्वेलरी खरीदती है वो कौन खरीदता है, आप और मैं आज जो आदमी होते हैं नॉर्मली वो इतना ज्यादा ज्वेलरी नहीं कंसिडर करते, लेकिन जो औरतें होती है वो कंसिडर करती हैं। लेकिन अभी तक क्या होता था, औरतों को अगर ज्वेलरी खरीदनी है तो उनको हस्बैंड से परमिशन लेनी पड़ती है, क्योंकि वो ज्यादातर केसेस के अंदर इंडिया में वो कमाती नहीं है तो दिक्कतें होती है। लेकिन जो नई लड़कियां आ रही है 2023 के बाद 2020 में जो लोग आए हैं उनके अंदर क्या है, वो काम करना चाहते हैं, जॉब करना चाहते हैं, तो जो वुमेन पार्टिसिपेट होता है वो भी धीरे धीरे करके बढ़ता जा रहा है। तो हो सकता है तनिष्क के अंदर इस लेवल की ग्रोथ आपको ना लॉन्ग टर्म देखने को मिले। शॉर्ट टर्म के अंदर हम मान सकते हैं अठारह से बीस परसेंट की ग्रोथ देखने को मिलेगी एटलीस्ट लाइक दो नेक्स्ट टू इयर्स के अंदर। अगर आप बात करोगे प्रॉफिट एंड लॉस की, कंसिस्टेंसी के साथ प्रॉफिट बढ़ा रहे हो, काफी बुरी तरीके से, काफी तगड़े तरीके से प्रॉफिट बढ़ाते जा रहे हैं। नेक्स्ट कंपनी होने वाली Avenue Supermart D Mart. Valuation point of view से highly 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 valued company है, पीई काफी ज्यादा देखने को मिल रहा है। किसी को हाई पी वाले स्टॉक नहीं पसंद तो दूर रहो डी मार्ट से, लेकिन मुझे लगता है अगर आपका लॉन्ग टर्म का विजन है, एक्चुअली लॉन्ग टर्म पांच साल, आठ साल, दस साल का, तो डी मार्ट होगा जो आपके लिए कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत वेल्थ बना करके दे सकता है, और वो भी एक सेफर साइड के अंदर। इनकी जो जमीन है वो इसके जो ईपीएस ग्रोथ है उसके अंदर भी काउंट नहीं होती। पांच परसेंट के आसपास जो रेंटल यील्ड ये सेव करते हैं, इसके बारे में अभी नॉर्मली लोग डिस्कस नहीं करते। इसके अंदर जो ग्रोथ आ रही है अभी लोग उसको डिस्कस नहीं करते। लोग कहीं ना कहीं कहते हैं बहुत ज्यादा हाईली वैल्यूड कंपनी है। इनिशियल लेवल पे वॉलमार्ट, कॉस्को और वी मार्ट को देखोगे तो उन सबके जो वैल्यूएशन थे काफी हाई थे। ऑब्वियसली ग्रोथ उस लेवल की नहीं हो पाई तो वी मार्ट मर गया था, लेकिन जो वॉलमार्ट है वापस से उसने अपने पी को कन्वर्ट करा तेईस चौबीस के पी के आसपास, अभी भी आपको इतना बड़ा होने के बाद दिख रहा है। तो मुझे लगता है अभी ग्रोथ है, अभी काफी सारी चीजें कवर कर सकते हैं। ऑनलाइन प्रेजेंस में थोड़ी दिक्कत हो सकती है, तो ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी है, क्योंकि हाई पी के पास अगर आप फंस गए तो थोड़ी देर आपको वेट करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी। वहीं पे अगर आप आरओसी की बात करोगे 15.8 का और आरओई 11.5 का है, क्योंकि मार्जिन नहीं होता रिटेल बिजनेस के अंदर, आप खुद मैन्युफैक्चर नहीं कर रहे, तो वो थोड़ी सी दिक्कत वाली बात है, ये इनको फिगर आउट करना पड़ेगा। मुझे लगता है ये खुद का ब्रांड डी मार्ट के नाम से अपने प्रोडक्ट लॉन्च कर देंगे, शेल्फ ये अपनी खुद यूज कर लेंगे, सस्ते में दे देंगे, तो मुझे लगता है ये भी कहीं ना कहीं सॉल्व हो सकता है। वहीं पे अगर आप बात करोगे रिजल्ट्स की, तो रिजल्ट्स लगातार अच्छे आ रहे हैं। ऑब्वियसली जो एनालिस्ट है उसको बीट नहीं कर पा रहे, पीई ज्यादा है, इसलिए थोड़ी दिक्कत दिख रही है आपको लास्ट अठारह बीस महीने से। मुझे लगता है आने वाले टाइम पे एक, एक आधी साल आप और मान लो कि चार हजार, चार हजार पांच सौ तक चला जाएगा, लेकिन उसके बाद इसके अंदर भी रैली आना शुरू हो जाएगी उसके कुछ टाइम के बाद ही। नेक्स्ट स्टॉक होने वाला है रिलैक्सो। देखो ये जो दो स्टॉक है ना, ये उनके लिए है जिनका अल्ट्रा लॉन्ग टर्म का विजन है, ठीक है। ये उनके लिए नहीं है जो कि कोई रैंडम है जिसको आज चाहिए कल बेचना है, ठीक है। तो इस वे में देखना, क्योंकि इनके पास अपनी अपनी मोट है। अगर आप इसके पीई देखोगे ऑलरेडी काफी एक्सपेंसिव 136 के पीई पे है, तो मेरा सजेशन रहेगा दूर रहो। अगर आपको लगता है कि आप इतना होल्ड कर सकते हो सिर्फ तभी घुसना, वरना फंसोगे तो बहुत बुरा फंस सकते हो। आरओसीई बहुत ज्यादा नहीं, 17.6 का है, आरओई 13.6 है। इनके पास जो मोट है वो है मैन्युफैक्चरिंग, लो कॉस्ट के अंदर ये प्रोडक्ट बनाते हैं, लो कॉस्ट के अंदर ये बेचते हैं, तो बहुत ज्यादा प्राइसिंग पावर नहीं है, लेकिन एक्सपेंसिव एक्सपेंसिव मार्केट के अंदर घुसने की कोशिश कर रहे हैं, तो हो सकता है आने वाले टाइम पे हो पाए। लेकिन एक्सपेंसिव इसका ऑलरेडी है, जो इसका शेयर प्राइस है बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव है, तो अगर लॉन्ग टर्म का विजन है सिर्फ और सिर्फ तब आप होल्ड करना, तभी घुसना, शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ कुछ नहीं दिख रहा। टेक्निकल वाइज काफी इंटरेस्टिंग दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो एक अच्छा रिवर्सल आया है, तो मुझे लगता है कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं तो नौ सौ, नौ सौ छियालीस रुपए के आसपास ही जाता हुआ दिख सकता है। लेकिन ये अपनी बैठ है तो अपने हिसाब से लेना। अगर आप रिजल्ट्स की बात करोगे तो दिक्कत है, क्योंकि रबर के कॉस्ट बढ़ गए थे, इसलिए मैंने बताया कि वो बाल की स्टील इंडस्ट्री वहां पे भी दिक्कत थी, और सेम चीज है यहाँ पे जो इसके ओपीएम है ये आपको कम होते दिखेंगे, क्योंकि रॉ मटेरियल कॉस्ट बढ़ गई थी यहाँ पे। और सेम चीज आपको नेट प्रॉफिट में दिखा है, इसी वजह से आपको जो करेक्शन दिखा है इतना ज्यादा वो होता जा रहा है। तो ये कुछ ऐसे stocks है जो मुझे लगता है काफी अच्छे लेवल पे रिकवर करेंगे। इनमें से काफी ऐसे stocks है जो मेरे खुद के वॉच लिस्ट में है, मेरे खुद के पोर्टफोलियो में है। तो ये मैं डिस्क्लेमर आपको देना चाहूंगा, ये जो वीडियो है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए है, तो इसको ज्यादा सीरियस मत लेना, इसको एक एजुकेशन पर्पस से लेना, इसके आगे की एनालिसिस करना, उसके बाद ही इसके अंदर निवेश करने की कोशिश करना। Thank you so much for watching this video. अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Bye bye, signing off.